Hey guys, welcome to PM Paathshaala. Guys, आज हम लेकर आए हैं vision IAS का नवंबर मंथ का monthly magazine, जिसमें आज हम international relations पढ़ने जा रहे हैं। और आज इसका टॉपिक क्योंकि छोटा है तो इसी पार्ट में, इसी वीडियो के थ्रू आपका ये पूरा आईआर कंप्लीट हो जाएगा इंपॉर्टेंट शॉर्ट्स के साथ। देखिए, सबसे पहला टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is India United Kingdom relations, यानी इंडिया और यूके के रिलेशंस के बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं। देखो, रिसेंटली क्या होता है, इंडिया और यूके ना टू प्लस टू डायलॉग करते हैं। अब टू प्लस टू डायलॉग आते ही आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि it is related to foreign and defence dialogue, ठीक है। नई दिल्ली में होता है, सीनियर लेवल पर होता है, ऑफिशियल लेवल पर, और इसमें डिस्कस किए जाते हैं कि किस तरह से इंडिया यूके का कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को और कैसे बूस्ट किया जा सकता है। तो हमने कई सारे ना कोलैबोरेशंस भी रखे भाई, ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, डिफेंस से रिलेटेड, क्रिटिकल इमर्जिंग टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, और इंडो पैसिफिक साइड को भी हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया, जिसको आज हम इस वीडियो के तहत करेंगे भी। अच्छा, एक चीज़ समझ लो, किसी भी कंट्री के साथ फ्री ट्रेड एरिया यानी कि एफटीए करने के क्या फ़ायदे होते हैं ये समझ लो। देखो, एफटीए करने का सबसे बड़ा फ़ायदा पता है क्या है कि आपका ना इंडियन प्रोफेशनल्स के जो कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है, क्योंकि हमने टोटलाइजेशन अग्रीमेंट किया होता है। उसके बाद एक्सपोर्ट हमारा इन्हेंस होगा, कहाँ कहाँ के एरियाज़ में अगर हम करते हैं इंडिया यूके का अगर एफटीए होता है तो टेक्सटाइल, फर्नीचर, इलेक्ट्रिकल, ये सब चीज़ों में एक्सपोर्ट हमारा बढ़ जाएगा। हमारे जो लेबर इंटेंसिव सेक्टर हैं, लेदर, टेक्सटाइल, ज्वेलरी, उनको बहुत बूस्ट मिलेगा। हम ना चाइना के साथ डीकपलिंग कर सकते हैं। डीकपलिंग का मतलब होता है सेपरेशन करना। फिर इससे क्या होगा, हम दूसरी दूसरी कंपनीज पे शिफ्ट हो सकते हैं, है ना। और उसके बाद अगर हम इन्वेस्टमेंट भी अट्रैक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे अगर हमने कस्टम प्रोसीजर्स को रिलैक्स कर दिया एफटी के तहत तो ये एक बड़ा अच्छा हो जाएगा। अच्छा, इसके साथ साथ क्या फ़ायदा होता है, इसके साथ साथ फ़ायदा होता है कि आप ना इमाइग्रेशन जो आपकी है ईजियर हो जाती है। इंडियन स्टूडेंट आराम से टेम्प्रेरी वर्क वीज़ा लेकर भी आराम से वहाँ पे पढ़ाई लिखाई कर सकते हैं, ठीक है। अब इंडिया यूके का रिलेशन समझो कि कैसा है हमारा। तो हमारा अगर स्ट्रेटेजिकली इसको समझा जाए तो देखो, हम जानते हैं कि चाइना बड़ा असर्टिव है किसी चीज़ को लेके, इंडो पैसिफिक कंसर्न एक बड़ा चलता है क्योंकि इंटरेस्ट उसका बहुत ज़्यादा है। 2021 में दोनों नेशंस ने कॉम्प्रिहेंसिव, इंडिया यूके ने कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप कंक्लूड करी थी, जिसको हमने नाम दिया था India you India UK 2030 road map. इसके तहत क्या है कि हम अपना रिलेशन शेयर करते हैं हेल्थ में, क्लाइमेट, ट्रेड, एजुकेशन में, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, डिफेंस में। अच्छा, अगर हमारा इंडिया यूके का ट्रेड और इन्वेस्टमेंट रिलेशन देखोगे तो हमारा जो बायलेटरल ट्रेड है वो यूरो 36.3 बिलियन है, जो कि 22 से 23 रहा हमारा। बल्कि आप ये कह लो कि ट्रेड पार्टनरशिप भी इन्हेंस हुआ है, क्योंकि हमारा जो बायलेटरल ट्रेड है वो डबल हो गया बाय 2030। अच्छा, इंडिया और यूके का इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस ब्रिज भी है जो कि अनाउंस किया गया ताकि हमारी एक्सपर्टीज, इन्वेस्टमेंट, ये सारा कुछ हमें मिले। हमारा जो इंडिया का नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन प्रोजेक्ट है उसमें हमें एक्सपर्टीज मिले, इन्वेस्टमेंट मिले।
तो ये सारे हमारे इस तरह के रिलेशंस हैं। अच्छा, डिफेंस में अगर आप देखोगे तो दोनों ही कंट्रीज़ ने defence and international security partnership को साइन किया हुआ है 2015 में, वो भी एक तरीके की इवोल्यूशन है। अच्छा, हम जॉइंट एक्सरसाइजेस भी करते हैं, अजय वॉरियर आर्मी के लिए, कॉन्कन एक्सरसाइज हमारा नेवी का है, कोबरा वॉरियर हम इनके साथ मल्टीनेशनल एयर एक्सरसाइज करते हैं। तो याद रखना है जॉइंट एक्सरसाइज के बारे में कई बार याद आता है कि ये वाली एक्सरसाइज किन कंट्रीज़ के बीच में होती है। तो अजय वॉरियर हो गया, कॉन्कन हो गई, ये कोबरा वॉरियर, ये हमारे इंडिया और यूके का एक्सरसाइजेज हैं। अच्छा, क्लाइमेट एंड एनवायरनमेंट के बारे में भी हमारा अगर हम देखें तो आपस में हम बड़ा कुछ शेयर करते हैं। इंडिया यूके ने इसीलिए क्या किया था, एक बनाया था आपका ग्रोथ इक्विटी फंड, ताकि रिन्यूएबल एनर्जी पे ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लगाएं। अच्छा, यूके जो है वो हमारा आईएसए में बड़ा कोऑपरेशन करता है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है, coalition for disaster resilient infrastructure है, इसमें बहुत साथ देता है हमारा। एजुकेशन रिसर्च की बात करोगे तो हमने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इस पर साइन किया हुआ है। यूके इंडिया रिसर्च इनिशिएटिव जो है उस पर हमने कोलैबोरेशन करा हुआ है। साइंस एंड इनोवेटिव काउंसिल जो है एपेक्स बॉडी है जो कि एक तरह की। फिर पीपल टू पीपल एक्सचेंज भी इसमें हो रहा है। तो जो इंडिया का डायस्पोरा है वो अल्टीमेटली 3.1% टोटल पॉपुलेशन यूके की हमारे पास है। देखो आप इंडियन डायस्पोरा कितना ज़्यादा हमारे टोटल यूके की पॉपुलेशन में 3.1% हमारे इंडिया के लोग रहते हैं। अच्छा, इसीलिए हमने एक साइन किया हुआ है एमएमपी यानी माइग्रेशन एंड मोबिलिटी पार्टनरशिप हमने साइन किया हुआ है, ताकि हमारे जो वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं वो आराम से वहाँ पर जाके काम कर सकें। तो ये सारे आप देखो बहुत सारे आपको दिखेंगे लोग जो कॉर्पोरेट में वहाँ पर काम कर रहे हैं यूके के अंदर, लंदन के अंदर। अच्छा, लेकिन हमारे अभी तो ये सारे हमने फैक्टर्स पढ़े जिससे हमारे रिलेशंस दिखते हैं कि हम बहुत अच्छा रिलेशन शेयर करते हैं, लेकिन कहीं कहीं पर खटास भी है, कहीं कहीं पर चैलेंजेस भी हैं। तो पहला जो चैलेंज है वो है लिमिटेड डिफेंस कोऑपरेशन, यानी कि एग्जाम्पल के तौर पर जो डीआईएसपी की एग्जिस्टेंस होने की वजह से यूके का शेयर है इंडिया के डिफेंस मार्केट में वो सिर्फ 2% है। यूके का स्टैंड जब पूछा जाता है कि भाई स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म पे क्या है, तो ये बड़ा लीनियंटली करते हैं, ये पाकिस्तान के बारे में कुछ बात ही नहीं करते हैं, ठीक है। पॉलिसीज़ इनकी चाइना के लिए देखोगे तो यूके जो रिकॉग्नाइज करता है चाइना को थ्रेट तो मानता है, पर्टिकुलरली साउथ चाइना सी में बिल्कुल मानता है, और इस पर एफर्ट भी करता है कि भाई it has been making effort to make China the anchor to post Brexit economic policy. Earlier क्या होता था, ब्रिटेन भी बड़ा कमिटेड था to help realise potential, जिस बी आर आई में बड़ी इनकी मदद वदद करता था। तो पॉलिसी टुवर्ड्स चाइना कुछ इनकी कह नहीं सकते, कभी कुछ कभी कुछ होती है, लाइक इस तरह का है इनमें। फिर इमाइग्रेशन पॉलिसी की बात करोगे तो इनका वीज़ा बड़ा कॉम्प्लेक्स है, इनकी पॉलिसीज़ बड़ी कॉम्प्लेक्स होती हैं। इंडियन स्टूडेंट्स को या बिजनेस पीपल को समझ ही नहीं आता, एक इंटेंशन का प्रॉब्लम रहता है, क्रेडिबल डेटा ना होना ये भी एक क्राइसिस रहता है। तो इकोनॉमिक एंड ट्रेड बैरियर्स भी देखने को कुछ मिलते हैं कि बहुत लंबे समय से क्या हुआ कि भाई आपके जो इंडिया था वो फोकस कर रहा था मेक इन इंडिया पे, आपने याद रखा ना मेक इन इंडिया हमारा जो आया हुआ है 2014 से, जो हमने इस पॉलिसी को जब लॉन्च किया तो हम बहुत फोकस कर रहे थे कि हम सेल्फ सफिशेंट होएं।
तो पब्लिक सेक्टर जो हमारा था उसमें भी हम सोच रहे थे, यूके ना डायनेमिक मार्केट इकॉनमी है, इससे वाइडर इकोनॉमिक कॉपरेशन हमारा रिस्ट्रेन हो रहा था। तो दोनों कंट्रीज ना आपस में ऑपरेट करना एक स्पेसिफिक डेडलाइन के साथ वो नहीं करती हैं। एफ टी ए साइन करने से काम नहीं चलेगा ना, आपको उसके तहत जो डेट लाइन है उसके तहत भी काम करना पड़ेगा। तो ये सारे के सारे क्राइसिस आ रहे थे। अब क्या होता है, देखो मेजर कंसर्न्स उसने बता ही दिया, कंक्लूडिंग जो भी जो भी हमारे अभी तक हुए हैं उसमें कई सारे कंसर्न्स आए हैं कि टाइमली चीज़ों को ना फुलफिल कर पाना, बी I T हो भी गया बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी तो भी लोकल रेमेडीज़ उसमें कुछ क्रिएट हो गई हैं। तो वे अहेड में क्या बोल रहा है कि कैसे इस सब चीज़ों को ठीक किया जा सके, तो पहले बोल रहा है कि ना आप एफ टी ए को फाइनलाइज करना सीखो, वो भी अर्ली। जब भी आप काम करो ट्रेड एग्रीमेंट में कॉम्प्रिहेंसिवली काम करो, तो आप सबसे पहले ना ये करो कि फ्री फ्लोइंग जो गुड्स हैं उनको प्रमोट करो दोनों नेशंस में, सर्विसेज को भी, अपने इंटरेस्ट को शेयर करके कोलैबोरेट भी करो। देखो दोनों कंट्रीज़ को पता है ग्लोबल चैलेंजेस हैं, क्लाइमेट चेंज है, क्लीन एनर्जी है, ग्लोबल हेल्थ हमें देख रहे हैं। रोड मैप जो तैयार करा है उसमें कोलैबोरेशन का समय है, वो करके दिखाओ। सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा है कि जो फाइनलाइज करो रेसिप्रोकल जो आपका लॉजिस्टिक्स एग्रीमेंट है उसमें इंडियन शिप्स आ पाएँ, एयरक्राफ्ट आ पाएँ और वो ब्रिटिश पोर्ट को यूज़ कर पाएँ, कुछ ऐसा तो बनाओ आप, स्पेशली इन रीजन्स लाइक जो अफ्रीका वगैरह है। आप काउंटर टेररिज्म के लिए बात करो, एच ए डी आर के लिए हेल्प करो, आप मैरीटाइम सिक्योरिटी आपका जो स्पेसिफिकली इंडो पैसिफिक का रीजन जो आप शेयर कर रहे हो वहाँ पर आप कम से कम रखो। डिफेंस प्रोडक्शन में कह रहा है कि इंटेंसिफाई एफर्ट करने की ज़रूरत है गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट में। को प्रोडक्शन एग्रीमेंट्स करो आप, जैसे कि ऑगस्टा वेस्टलैंड टाटा सन्स का जो था उसको रिवाइटलाइज करो वापस से। पीपल टू पीपल टाइज बढ़ाने की ज़रूरत है कि जितने भी आपके शॉर्ट टर्म स्टडी या वर्क प्लेसमेंट के लिए यंग बच्चे आते हैं उनके बीच में एक अंडरस्टैंडिंग बढ़े, जनरेशन हो, एक यूके इंडिया इनिशिएटिव हो, इंडिया यूके प्रोफेशनल स्कीम जो आपकी है जिसमें अलाउ कर रहा है अपने ग्रेजुएट्स को कि अठारह से तीस के जो रह रहे हैं स्टडी ट्रेवल कर सकते हैं ना टू ईयर्स में आइदर कंट्रीज। तो ये इस तरह की स्कीम्स को और ज़्यादा लेकर आओ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्टिविटी बढ़े, पीपल टू पीपल टाइज बढ़े। तो देखो इंडिया ना इस वक्त देखो बिल्कुल चाहता है कि ग्लोबल ऑर्डर में वो ऐसे इवॉल्व हो, एक लीडिंग पावर के रूप में आ सकता है। और यूके ने भी आपको पता है कि ब्रेक्जिट करा हुआ है, तो यूनिक मूवमेंट है दोनों की, इंडिया यूके टाइज का। तो इंडिया यूके एक क्वांटम लीप अगर एक क्रिएट हो जाता है तो एक रिलेशंस में काफ़ी अच्छा बूस्ट देखने को मिलेगा यहाँ पर, समझ रहे हो आप। अब समझ लेते हैं, देखो क्वांटम लीप क्या होता है। सबसे पहले तो हमें यही समझना चाहिए ना क्वांटम लीप का मतलब क्या होता है। देखो क्वांटम लीप का मतलब ये होता है कि बहुत सडन कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट चेंज करने की ज़रूरत है, इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, और अगर हम कर देते हैं ना तो आप ये समझ लो कि जितने भी हमारे डिसकॉन्टिन्यूस प्रोसेस थे वो सारे के सारे ठीक होने लग जाएंगे। तो क्वांटम लीप का मतलब यही होता है कि आप एक क्वांटम जंप मारोगे जिसमें कुछ नई चीज़ें निकल कर आएंगी और हमारा अभी एक अच्छा बना हुआ एनवायरनमेंट जिसमें हम इन चीज़ों को रियलाइज़ भी कर सकते हैं।
ठीक है, तो ये आप इंडिया यूके रिलेशंस में है। नेक्स्ट टॉपिक आपका है Indo Pacific economic framework for prosperity के बारे में, जिसको हम आईपीईएफ कहते हैं। देखो तीसरा आईपीएफ हुआ, मिनिस्ट्रियल मीटिंग हुई सैन फ्रांसिस्को यूएसए के अंदर ये हुआ। इस मीटिंग में हुआ क्या, कई नेगोशिएशन हुए, पिलर थर्ड जैसे कि clean economy, pillar four fair economy conclude करा गया, सिग्नेचर्स हुए कि सप्लाई चेन रेजिलियंस वगैरह किया जाए। तो इसको आईपी आपका कह लो आईपीईएफ सप्लाई चेन काउंसिल्स थी, कोलैबोरेशन हुए, लेबर वाला था, चेन है ना, इस तरह से किया गया। अब समझ लो जो आपका ये आईपीईएफ है ये होता क्या है, ठीक है, यानी कि जो इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क है ये कहाँ से आया। तो देखो ये जॉइंटली आता है यूएसए एंड दूसरे पार्टनर कंट्रीज़ के थ्रू जो इंडो पैसिफिक रीजन की है। मई 2022 में लॉन्च होता है टोक्यो के अंदर। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव है कि इकोनॉमिक टाइज पार्टनर कंट्रीज़ के बीच में बढ़े और ग्रोथ पीस प्रॉस्पेरिटी इस रीजन की बढ़े। इसमें आप कह लो चौदह मेंबर कंट्रीज़ हैं, इंडिया भी इसका पार्ट है, यूएसए है, ऑस्ट्रेलिया है, ब्रुनई है, फिजी है, India, Indonesia, Japan, Republic of Korea, Malaysia, New Zealand, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam, ये सारी की सारी चौदह की चौदह कंट्रीज आईपीएफ का पार्ट है। और याद रखो इन सभी को मिलाकर चालीस परसेंट वर्ल्ड की जीडीपी रिप्रेजेंट होती है और चालीस अट्ठाईस percent global goods and services आपका इसमें दिखाया जाता है। मॉड्यूल्स की बात करोगे तो इंडिया ने सभी पिलर्स को ज्वाइन किया एक्सेप्ट आपका ट्रेड वन। अब लेड एजेंसीज के बारे में देख लेते हैं क्या क्या इसमें कह रहा है। तो देखो यहाँ पर ये कह रहा है कि जो यूएस की रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, लीड एजेंसीज है ट्रेड पिलर की, वो इसमें काम करती है, उनका डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स इसमें काम करता है। ट्रेडिशनल ट्रेड ब्लॉक्स हैं, आरसीईपी ये सब है, आईपीएफ ने कोई टैरिफ्स कोई मार्केट एक्सेस का नेगोशिएट नहीं करा हुआ है। तो ये एक तरह से आपका बेसिकली क्या मेंबर नेशंस को कोहेरेंस के साथ एक रेगुलरिटी के साथ वो काम कर पाए इसलिए कर रखा है। अब समझने की ज़रूरत है कि आईपीएफ आने से फ़ायदा क्या होगा, ऐसा क्या उखाड़ लेंगे सारी चौदह कंट्रीज मिलके। तो कुछ नए रूल ऑफ कॉमर्स आएंगे जिनकी वजह से इनकी इकोनॉमिक पार्टनरशिप स्ट्रेंथन होगी। फिर building a free and open Indo Pacific sustainable inclusive economic growth के लिए आप काम कर पाओगे। आपकी सप्लाई चेन अच्छी हो जाएगी जिससे कॉस्टली डिस्ट्रप्शन जो आपकी होती थी वो ख़त्म होंगी। रिस्टोर होगा यूएस का influence in the region since exit from Trans Pacific Partnership. अच्छा, आप ये सबसे मान के चलो ये सारी कंट्रीज मेन मुद्दा जुड़ने का इनका यही है कि ये ऑल्टरनेटिव बन जाए to China in the Indo Pacific. Deeper integration of India into global value chain, वो इसी वजह से मेन मुद्दा यही, बाकी चीज़ें भी है but this is the main part. अब चैलेंजेस समझो आईपीएफ का क्या है, तो कंसर्न्स है ड्यूरेबिलिटी पे, यानी कि जो अनप्रिडिक्टेबिलिटी है यूएस के डोमेस्टिक पॉलिटिक्स की बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है। क्योंकि देखो क्या हुआ है, यूएस की स्ट्रॉन्ग लीडरशिप अगर टीपीपी में तो अब्रप्टली विड्रू, आप सोचो जैसे ही ट्रंप ने उसको छोड़ दिया तो टीपीपी पूरा ध्वस्त हो गया। ऐसे ही कभी अभी यहाँ के पॉलिटिकल सिस्टम चेंज हो जाए, उन्होंने बोला आईपीएफ पे हमारा कोई लेना देना नहीं है, सारा कुछ डिस्टर्ब हो गया। क्योंकि ultimately who is working, USA is working वो है ना, यूएस मेजर पावर ना।
फिर डीकपलिंग चाइना को करना देखो आसान नहीं होगा, क्योंकि चाइना एक लीडिंग ट्रेड पार्टनर है आईपीएफ मेंबर कंट्रीज का, और चाइना आपका आरसीईपी का मेंबर भी है, और वो willing to join C P T P P P comprehensive and progressive agreement भी साइन करना चाहता है। इवन इफ कंपनीज प्रोडक्शन कोई कहीं और भी करने लग जाए, फिर भी वो चाइना के रॉ मटेरियल और इक्विपमेंट के लिए अटक जाएंगी वहाँ पर, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रिलाय करती हैं, वहीं से सब कुछ आ रहा है, रॉ मटेरियल इक्विपमेंट वगैरह। तो इतना आसान नहीं है आईपीएफ के जो सपने संजो तो लिए हैं, बट करना बड़ा मुश्किल है। फिर रेसिप्रोसिटी का कंसर्न क्या हो जाता है, IPEF does not provide market access, क्योंकि सस्टेनेबल कोई कमिटमेंट नहीं है मेंबर कंट्रीज़ का, तो हो ही नहीं पा रहा। फिर आप जिसके लिए आए थे वो काम ही नहीं कर पा रहे हो, मार्केट ही नहीं मिल रही आपको। IPEF plans to cover new area, digital economy, clean, ये सब कर रहा है, इन्वायरमेंटल साइड, लेकिन बहुत सारी कंट्रीज जो रिलेक्टेंट है कि पॉलिसीज में वो जाएंगी भी नहीं, उनके पॉलिसी डिफरेंस है यूएस के साथ ही, बाइंडिंग कमिटमेंट नहीं है, मीनिंगफुल चेंज भी किसी के साथ कैसा भी हो सकता है। ड्यू सिमिलर कंसर्न इंडिया ने ज्वाइन पिलर अपने, इंडिया का भी यूएस के साथ कुछ डिफरेंस था तो इंडिया ने पिलर वन ज्वाइन ही नहीं करा ट्रेड वाला। तो वे अहेड में यहाँ ये कह रहा है कि सबसे पहले ना देखो, आप जो कह रहे हो आईपीएफ की क्रेडिबिलिटी बढ़े तो उस पर काम तो करो पहले, आप टेंजिबल कुछ बेनिफिट तो निकाल के लाओ, फिर इंसेंटिवाइज करो पार्टनर्स को, जितने भी आपके पार्टिसिपेशन उनका तभी अच्छा होगा। बाइंडिंग रूल्स बनाओ, जब तक नहीं बनाओगे बाइंडिंग नहीं होगा तो लोग मानेंगे भी नहीं, करेंगे भी नहीं। फिर आईपीएफ के जितने भी मेंबर्स हैं उनको एक्सपेंड करने की ज़रूरत है, कोई प्रैग्मेटिक अप्रोच अपनाओ जिससे कि एंटी चाइना जो स्ट्रैटेजीज है वो काउंटर प्रोडक्टिव तरीके से बन पाए। तो ये तो गाइस आपके टॉपिक्स थे। अब हम चलते हैं इंपॉर्टेंट शॉर्ट्स की और देखो I P R D Indo Pacific regional dialogue 2023 में हुआ, एनुअल एपेक्स लेवल का रीजनल ट्रेड लेवल है, डायलॉग है इंडियन नेवी का, थीम है इसका geopolitical impact upon Indo Pacific maritime trade and connectivity की वजह से बनाया गया है। नई दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया था। इसका मेन एम यही है मैरीटाइम ट्रेंड्स को रिव्यू करना, अपॉर्चुनिटीज, चैलेंजेस को कैटर करना, चेक करना, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। अच्छा, नेक्स्ट टॉपिक जो आपका है वो है ASEAN defence ministers meeting plus. देखो tenth ASEAN defence ministers meeting plus हुई जकार्ता इंडोनेशिया में। एडीएमएम प्लस जो है 2010 में बनाया गया था, प्लेटफॉर्म आसियान का ही है ये। एट डायलॉग पार्टनर्स हैं, प्लस कुछ कंट्रीज़ हैं। प्लस कंट्रीज़ में Australia, China, India, Japan, New Zealand, South Korea, Russia, USA हैं। ADMMM highest defence consultative and cooperative आपकी मैकेनिज्म है। इसका काम है सिक्योरिटी, पीस एंड स्टेबिलिटी को बनाना। इंडिया का प्रपोजल है कि यहीं पे एक्सपर्ट ग्रुपिंग हो जो काउंटर टेररिज्म पे काम करे, रिजल्ट ओरिएंटेड काम करे। इंडिया का रोल मैरीटाइम सिक्योरिटी में क्या है? देखो रूल बेस्ड ऑर्डर की बात है, पहले तो कुछ कन्वेंशंस है ना, इम्प्लीमेंटेशन यूएन क्लॉज का जो होगा वो अल्टीमेटली कैसे होगा, वो एक चीज़ है इसके अंदर। फिर आपका कैपेसिटी बिल्डिंग इससे बढ़ेगी, ठीक है। तो देखो फोकस जो A D M plus plus का है वो मैरीटाइम सिक्योरिटी है, काउंटर टेररिज्म है, एच ए डी आर है, पीस कीपिंग फोर्सेज हैं, साइबर सिक्योरिटी, ये सारे इसके मेजर्स हैं। अच्छा, इंडिया का जो ऑस्ट्रेलिया का two plus two ministerial dialogue है वो कैसा है कि इसका सेकंड इंडिया ऑस्ट्रेलिया का two plus two ministerial dialogue है नई दिल्ली में, ठीक है। काउंटर पार्ट इसमें को चेयर कौन करता है, आपके मिनिस्ट्री है, इंडिया का डिफेंस सिस्टम है, ऑस्ट्रेलियन के काउंटर पार्ट्स हैं। तो यहाँ पर काम क्या कर रहे हैं, इनका काम यही है इंफॉर्मेशन इंडो पैसिफिक पर ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का स्ट्रॉन्ग डिफेंस पार्टनरशिप करना चाहते हैं। तो ये भी एक तरह से कुछ सारे मैकेनिज्म है चाइना को काउंटर करने के लिए। दोनों डेमोक्रेसीज हैं, प्लूरलिस्टिक सोसाइटी है, मार्केट इकॉनमी दोनों में ही है, अपना विजन शेयर करते हैं। देखो अल्टीमेटली एक तरह से ये इंडिया ऑस्ट्रेलिया की बात भी कर दी इसने। तो ये मैरीटाइम कोऑपरेशन भी अच्छा करते हैं, ये रिजिलेंट है, फ्री ओपन इंक्लूसिव रीजन है ये आपस में, ठीक है ना। इंटरेस्ट भी शेयर कर रहे हैं, चाइना के ग्रोइंग असर्टिवनेस को दोनों रोकना चाहते हैं, दोनों क्वाड के मेंबर्स हैं, दोनों बायलैटरल स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप शेयर करते हैं। तो बहुत सारी बातें हैं। उसके बाद हमारा इनके साथ जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज होता है, ऑसिनडेक्स, मालाबार, पिच ब्लैक, ये पिच ब्लैक बच्चों को भूल जाता है तो याद रखना ऑस्ट्रेलिया के साथ ये हमारा एक मिलिट्री एक्सरसाइज है। उसके बाद हम यहाँ सब जुड़े हुए हैं, इनसे कनेक्टेड हैं, हम cyber security, ocean borne trade security में, मिलिट्री लॉजिस्टिक्स में, डिफेंस साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, इसलिए हमारा इसमें साथ आना और काम करना ज़रूरी है। अच्छा, उसके बाद इंडिया का यूएस के साथ जो two plus two ministerial dialogue हुआ उसमें क्या था, देखो फिफ्थ डायलॉग था हमारा, ये दिल्ली में हुआ, फॉरेन डिफेंस मिनिस्टर दोनों साइड्स के बैठे और स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी इशू पे बात करी। अच्छा, two plus two dialogue mechanism में ऑस्ट्रेलिया के साथ भी हम करते हैं, जापान के साथ भी करते हैं, यूके के साथ भी करते हैं, रशिया के साथ भी करते हैं, यूएस के साथ भी करते हैं। दोनों ने हमारे फिर उसके बाद हमारी बातचीत क्या चली, को प्रोड्यूस हमने कहा infantry combat vehicles as part of defence industrial exercise, science and technology पे बातें हुई, ट्रेड पे बातें हुई, मल्टीलेटरल आपके डिप्लोमेसी कनेक्टिविटी पे बातें हुई, ठीक है। तो ये सारे के सारे निकल के हमने कोऑपरेशन दिखाया यूएसए का ना, हम कह रहे हैं कि वहाँ पर भी हम इम्प्रूव करेंगे कैंसर मूनशॉट प्रोग्राम में भी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हुई। अच्छा, next is voice of global south summit, ये आपको पता होना चाहिए। ग्लोबल साउथ वो सारी कंट्रीज़ हैं जो कि आज़ाद हुई थी और आप कह लो ग्लोबल साउथ की तरफ पड़ती हैं, या आप कह लो कि वो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ वाला पार्ट याद रख लो ग्लोबल साउथ में। तो सारी की सारी बेसिकली डेवलपिंग कंट्रीज़ आप कह सकते हो ग्लोबल साउथ में, है ना। तो यहाँ पे फोकस यही था कि भाई ऐसा inclusive representative progressive world order बनाया जाए। तो इंडिया ने ना यहीं पे निकाला दक्षिण, global south centre of excellence, उसमें पांच हमने सी दे के आ गए हम, consultation, cooperation, communication, creativity and capacity building को एनहांस करने की ज़रूरत है। तो ग्लोबल साउथ पे यही बोला जा रहा है। इस बार की थीम याद रखना, 125 कंट्रीज थी ग्लोबल साउथ की, unity of voice, unity of purpose. तो ग्लोबल साउथ का मैंने आपको बता ही दिया है, developing, least develop, under develop, ये सारी कंट्रीज आती हैं। Concept of global south trace किया गया था ब्रांड रिपोर्ट 1980 में। साउथ टू साउथ कोऑपरेशन क्यों ज़रूरी है इसके बारे में समझ लो, बहुत ज़रूरी है जानना आपके लिए। ये इसलिए ज़रूरी है ताकि डिसप्रपोर्शनेट जो इम्पैक्ट पड़ा है ग्लोबल चैलेंजेस का वो एड्रेस किया जा सके। सीबीडी याद रखो, कम्प्रीहेंसिव आपका कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। इम्प्रूव रिप्रेजेंटेशन करना, फूड सिक्योरिटी अपनाना, एस डी जी गोल्स को एक साथ करके कवर करना, ट्वेंटी थर्टी का ये भी एक गोल है एस डी जी का, साथ साथ करेंगे जल्दी पहुंचेंगे। इंडिया का इनिशिएटिव क्या है, हमने कहा अफ्रीकन यूनियन में हम इंडक्ट करेंगे, जी ट्वेंटी पे हमने बुलाया उनको, और आपको मैंने बताया भी था जी ट्वेंटी वन हो चुका है। कई सारे हमारे इंटरनेशनल सोलर अलायंस इस पर काम कर रहे हैं। महर्षि हमने इसीलिए बनाया फॉर ग्लोबल फूड सिक्योरिटी, है ना। प्रपोजल है weather and climate monitoring satellites का ग्लोबल साउथ में, तो ये सारी बातें हमने रखी। अच्छा, उसके साथ साथ आपको समझना है कि ग्लोबल साउथ में हम ग्लोबल नॉर्थ समझ लो, लाइट येलो ग्लोबल नॉर्थ है, बाकी सारा ग्लोबल साउथ है, ठीक है। ये सारी आपको बात समझनी है कि south to south cooperation why it is important, most important बात है, ठीक है। तो गाइज international relations कवर हो गया है, कल इकॉनमी सेक्शन स्टार्ट करेंगे, अच्छे से इसको रिवाइज कर लो। Do like, share and subscribe to PM Paathshaala. Have a nice day to all.